तो कैसे हैं आप सब आई होप आप सभी ठीक होंगे तो एक बर फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल ट्रावलर संधिया में तो आज का वीडियो हम लोग साम में स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं खेट घूमने असपास के एरे का खेट तो आप लोग सोच रहे हैं कि चुआ तरफ जाएंगे जो मैंने आपको अपने पिछले व्लोग में दिखाया था जिसे डाड़ी भी कहा जाता है तो वहीं पर जाएंगे और अगर और कहीं गये तो वहां पर भी आपको ज़रूर घूमाएंगे तो चलिये चलते हैं आज आपको पुरा ए हुमने पाएंगे और सब कुछ अची से क्याप्चेर होने पाएगा तो चलिये चलते हैं आगे तो फ्रेंज स्वाती मैडम आज कर बहुत ही जादा सरारती हो गई है कुछ जादा ही इनको कुछ भांद करने का मन करता है और स्टेंट कर रही थी मैडम खेतों में जिसका नत बोले हम नहीं निकालेंगे बटी है निकलवाही रही है और यह काफी अंदर गुस गया है डर भी लग रहा हम निकालेंगे नहीं कभी स्वाती दरदी का तो एडवांस में आइम सॉरी यह बलकु आख एवन ऐसे ही नह निकालते हैं तो फ्रेंड्स अब स्वाती ने अपना काटा निकाल लिया है और देखिये इसका यह मक्या मक्या के इसका खार है यह काटा यह काटा था जो बड़ा से घुसा था बटी यह तीन टुक्ड़ों में हो गया और हाथ से भीचारी की कुन भी निकल लिया तो फ्रेंड्स हम लोग देखने जा रहे थे चुआ काफी दिन हो गया था इधर आए हुए तो यह खेत के पानी में हमें दिख गए छोटे छोटे मचली यहां पर यहां पर वो इधर भाग गए हाँ यह रहे बहुत ही जादा छोटे यह लोग यह मचली है कि पता नहीं में ड़क के बच्चें समझ नहीं आ रहा है स्वाति बोल रहे हैं यह मचली है तो हो सकता है यह मचली हो और यह लोग कितनी मस्ति से खेलगा है ध्या है ईक नहीं महिं ढप लग रहा हूं अठनी किया जैसा, हम लग किखेटों में कुद फांद रहे है और यह लोग पानी में कुद फांद रहे है जैसा हाँ, घा जो दो आणी की नोटिस किजह एक लाहता है पक्लम पक्ला हैं ना और सब इस गड़े में आके धपा मारा हाँ सबस्ते हैं सो क्यूट तो गाइस चलते चलते हम लोग आज आगए हैं अपने पडोसी गाउं के पास और हमें पता भी नहीं चला तो हम लोग का गाउं हमारे ठीक पीछे है वो है हमारा गाउं और हम लोग चल के आगए हैं हमारे पडोसी गाउं जिसका नाम है तुकु टोला तो चलिए यहां पर गूमते हैं थोड़ा सो देखा जाए आसपास का अरिया इधर कैसा है और फ्रेंस यहां से हमारा गाउं बहुत ही जादा खूबसूरत दिख रहा है बीच में यह सीड़ी वाला खेट पड़ जाता है ज और यहां पर बहुत सारी गाएं भी चल रही है और बहुत ही खूबसूरत सा माहौल है मस्त दिख रहा है एक दम यहां का व्यूव कैमेरे में तो कुछ भी अच्छे से कैप्चर नहीं होने पता है बट रियल आखों से आप जो देखेंगे वह आप जब फील करेंगे तब ह टॉ समझ में आता हैं तो गायज हमारे गाह में तो ऐसा यहां के और उसे पिलिए यूज करते हैं खाना पकाने के लिए चूल हमें तो यह पर भी जादा गोइठा नहीं है बट रही कुछ खेंगे बारिश पढ़ने वाली थी तो शयाद इसलिए व extraordin Camera बारिश की वज़े से दो दिन से जो बारिश हो रहे थी उसके वज़े से और इधर का तो पूरा तूट गया है वाव यह तलाब है तो गाइस यह देखिए हमारे पड़ोसी गाउं का छोटा सा तलाब और यह काफी गहरा है दूर से तो पता ही नहीं चलता है कि एक तलाब है और यह बहुत ही जादा खूबसूरत लग रहा है और हवा के वज़े से इसका जो पानी हिल रहा है वो एक अलगी सा ब्यूटी बना रहा है इसका और काफी साफ सुथ रहा है इन लोगों ने अच्छो से मेंटेन करके रखा है तलाब को कहां पे ओ हां वहां पे छोटा सा पत्थर रखा गया है कपड़े वपड़े धुलने के लिए या फिर नहाने के लिए और वहां पे भी है तो काफी खूबसूरत दिख रहा है यह गाउं की ब्यूटी है स्वाति सायद यहां पर कुछ लगा आया है ना चलो चल के देखते हैं यह हरा हरा कैमरे में कितना मुश्त दिखता है ना वाव टमाटर है यार देख यह बहुत है यह तो बड़े अरिया में की तोड़के खाने है देखिया यह एक टमाटर का खेथ है और इसमें जितना भी वाइट वाइट दिख रहा है आपको यह सारे टमाटर क्यामरे में बिल्कुल भी नहीं क्याप्चर हो रहा है बट बहुत ही जादे रियल में खूबसूरत दिख रहा है चुटे-चुटे हैं भी अभी लाल मतलब पके भी नहीं है लो और यह शायद भाया कुटे को लेकर बैठें रखवाली करने के लिए ताकि इनके टमाटर कोई चुरा ना सके और देखें वहां पर सामने में यहां कोई बकरी बकरी या फिर कोई गुस्ना जाया से जानवर हां उस वज़े से रखा और वहां पर ट्रैक्टर है कि अरे हां यहां ठीक सामने में मक्कई भी लगा हुआ है बट जूम करने पर क्वालोटी खराब हो जा रही है लेकिन वह मक्कई है अभी आधा बड़ा हुआ है वो लोग अभी छोटे-छोटे हैं यार हम मुझा जल्दी घर जाना है क्या करें स्वाती हम लग घुमने निकले थे और फ्रेंट्स हम लोग जिधर भी जा रहें उधर पानी मिल जा रहें खेतों में इधर से जाना भी सेफ नहीं लग रहा है पूरा पानी बहरा है इधर से चल्ड़ा थे इसले सकते हैं देखिए यह सांप कबील है बहुत ही बढ़ा है ची बहुत खराब है यह साती तो अब हम लोग खुजेंगे नया रास्ता देखिए नया रास्ता मिल गया इधर भी पानी बहरा है और हम लोग लेट आज लग रहा है कि थाने पीने के लिए अच्छा से अटिंग पार हो सकता है कि नए नए वही से पार होते हैं यह कितना खूबसूरत लग रहा है जर्ने की तरह आज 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 बाब कि अ अ बहुत जाए उ क कि आ कि अजब अ कि ए फई एफ इई को चahnों को Toni मौ अजब रालव लाल कि ए न आरों आरों करे हम लाल आरों आरों हो सह हो अल Flex क्परा खरों जे गर खए इा कर्ञा कि मारी तो मेरे साफ रहा है जहर दिख लेगा बताईएगा कर वार दिख लेगा रहा है कर दो कोड़ा है कर दो कोड़ी है कर दो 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 झाल झाल तो गाइज आज मैंने आपको खेट भी घुमा दिया और चलते चलते तो हम लग दूसरे गाह में पहुंच गेते हैं हमारे पड़ोसी गाह में जिसे टुकुटोला का जाता है और आज आपने साप भी देखा जो हमारे घर के सामने ही निकला था मतलब आया था निकलेगा नही और माना जाते हैं कि ये साप बारिश के मौसब में आसमान से गिरता है गुच्छों में अब ये कितना सच है वो तो लोग जो देखा है वही जाने हम लोगों को तो ऐसा कुछ नहीं पता बट वैसा माना जाता है कि होर होरिया साप उसे बोला जाता है तो वो साप आसमान से गिरते हैं और आज का भी दिन बहुत ही अच्छा खासा इंट्रेस्टिंग था निकल गया और अज थकान भी बहुत ही ज्यादा हो गई है घूमते फिरते तो आज का व्लॉग हम यही पर एंड करेंगे और मिलेंगे आपसे कल एक और नए और धमा के दार व्लॉग के साथ तेल देन एवरीवन टेक केर और बाबाए